इस वीडियो में हम समझेंगे nutrition in human beings. Nutrition human body के लिए नेसेसरी एलिमेंट है, जो बॉडी की हेल्थ मेंटेन करते हैं। न्यूट्रिएंट्स जैसे carbohydrate, proteins, fats, vitamins and minerals, ये सभी एक स्पेसिफिक अमाउंट में ज़रूरी होते हैं, जिसे बॉडी फंक्शन प्रॉपर्ली वर्क करे। हमारी बॉडी में एक लॉन्ग ट्यूब होती है, जिसे हम एलिमेंट्री कैनाल कहते हैं। ये एलिमेंट्री कैनाल माउथ से एनस तक फैला होता है। इस ट्यूब के डिफरेंट पार्ट्स होते हैं, जो डिफरेंट फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए स्पेशलाइज्ड होते हैं। क्या आप जानते हैं कि जब किसी भी तरह का खाना हमारी बॉडी में एंटर करता है, तब उस खाने का क्या होता है? आइए इसे हम डिटेल में समझते हैं। जब हम किसी भी तरह का खाना खाते हैं, उसे हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से पास होना पड़ता है। फर्स्ट स्टेप में खाने को बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल्स में तोड़ा जाता है, जो कि एक नेचुरल प्रोसेस है। ये प्रोसेस हमारे दांतों के द्वारा किया जाता है। एलिमेंट्री कैनाल की इंटरनल वॉल्स बहुत सॉफ्ट होती है, जिससे चबाया हुआ खाना गीला हो जाता है और एलिमेंट्री कैनाल के थ्रू आसानी से पास हो जाता है। जब हम खाने को चबाते हैं, तब हमारे माउथ में पानी निकलता है, लेकिन एक्चुअली में ये पानी नहीं होता, ये एक तरह का फ्लूइड होता है, जिसे हम सलाइवा कहते हैं। ये सलाइवा सलाइवरी ग्लैंड से निकलता है। सलाइवा में सलाइवरी अमिलेस नाम का एंजाइम होता है, जो खाने में मौजूद स्टार्च को सिंपल शुगर में ब्रेक करता है। जब खाने को चबाया जाता है, तब टंग की मदद से खाना सलाइवा के साथ अच्छे से मिक्स हो जाता है और एलिमेंट्री ग्लैंड से पास होता है। एलिमेंट्री कैनाल की लाइनिंग यानी परत रिदमिकली कॉन्ट्रैक्ट करती रहती है, ताकि खाना आगे की तरफ धकेला जा सके। एलिमेंट्री कैनाल की इस रिदमिकली कॉन्ट्रैक्शन को पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं। ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट माउथ से लेकर स्टमक तक होती है। स्टमक बॉडी का एक लार्ज ऑर्गन है, जो खाना एंटर करने पर एक्सपैंड करता है। स्टमक के मस्कुलर वॉल्स खाने को डाइजेस्टिव केमिकल के साथ मिक्स करते हैं। स्टमक में डाइजेशन गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के थ्रू किया जाता है। ये गैस्ट्रिक ग्लैंड स्टमक वॉल में मौजूद होती है।
गैस्ट्रिक ग्लैंड से hydrochloric acid, protein digesting enzyme, pepsin और म्यूकस रिलीज होते हैं। ये सभी केमिकल खाने को अच्छे से डाइजेस्ट करके न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करते हैं। खाना डाइजेस्ट होने के बाद उसका वेस्ट एनल के थ्रू बॉडी से बाहर निकाला जाता है। Thanks for watching. अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।